देखिए सेकेंड नंबर में है आपका tan inverse x plus root under one plus x square. तो यहाँ वन प्लस एक्स स्क्वायर है रूट के अंदर, तो हम लोग यहाँ पे एक्स की जगह पे या तो टेन थीटा पुट करेंगे या तो कॉट थीटा पुट करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे पुट कर देता हूँ एक्स इक्वल टू में कॉट थीटा, आप टेन भी पुट सक, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से बताओ तो थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, कॉट इनवर्स एक्स। चलिए क्या हो जाएगा यहाँ पे पुट करेंगे तो टेन इनवर्स क्या पुट करना है एक्स की जगह cot theta, cot theta plus root under, यहाँ पे देखिए one plus cot square theta, tan inverse cot theta plus में देखो यहाँ पे root under one plus cot square theta है तो ये कॉसेक थीटा के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, अब इसे सिंप्लीफाई करते हैं थोड़ा सा। यहाँ पे देखिए टेन इनवर्स अंदर देखिए इसको कॉस थीटा बटा में साइन थीटा लिख सकते हैं और प्लस इसे वन बटा में साइन थीटा लिख सकते हैं। आगे देखिए टेन इनवर्स अंदर क्या हो जाएगा, एलसीएम ले लेते हैं साइन थीटा, ऊपर आ जाएगा कॉस थीटा प्लस वन। हम लोग फॉर्मूला जानते हैं वन प्लस कॉस थीटा का, वन प्लस कॉस थीटा का फॉर्मूला होता है two cos square theta by two और साइन थीटा का फॉर्मूला होता है two sine theta by two cos theta by two. तो इन दोनों का यूज यहाँ पे हम लोग करने वाले हैं। यहाँ पे है टेन इनवर्स, ऊपर आ जाएगा आपका two cos square theta by two और नीचे हो जाएगा two sine theta by two cos theta by two. तो यहाँ देखो एक कॉस से एक कॉस कट जाएगा और यहाँ टू से टू कट जाएगा, तो कॉस थीटा बाई टू बटा sine theta by two cot theta by two हो जाएगा। यहाँ आ जाएगा कॉट थीटा बाई टू। ठीक है, अब देखिए मैं कॉट को यहाँ टेन में चेंज करूंगा ना जी, चलिए तो यहाँ पे लिखूंगा tan inverse tan pi by two minus theta by two. ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा पाई बाई टू माइनस का थीटा बाई टू, यानी pi by two minus one by two, theta का वैल्यू हम लोग ऊपर जो लिखे हैं कॉट इनवर्स एक्स यहाँ पे लिख देंगे, तो pi by two minus one by two cot inverse x यहाँ से इसका आंसर आ जाएगा। चलिए अब।